Hello everyone, welcome back to our channel. और आज अगेन हम एक कॉकटेल वीडियो बनाने वाले हैं। तो ये सिंपल अपनी देसी स्टाइल कॉकटेल है। नो ऐसे मतलब बिल्कुल देसी भी नहीं है, लाइक ये चलती है बहुत जगहों पे, बट हमारे पास ना क्या होता है, पूरे चीज़ें नहीं होती, तो जैसे मैं इसलिए मैं इसे देसी कहती हूँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करके बताना मुझे। और अगर चैनल को इन केस आपने नहीं किया है अभी तक Subscribe तो प्लीज़ Subscribe कर लेना, क्योंकि अब तो videos आती ही रहेंगी।
और मेरी चांदी कट रही है इसी बहाने इस चैनल का मुझे बहुत फ़ायदा हो रहा है सच में। जब से ये कॉकटेल वगैरह स्टार्ट हुई है तो रोज़ कुछ ना कुछ डेली नई चीज़ मिल जाती है पीने के लिए एटलीस्ट, जो कि मैं मिस कर रहा था पिछले डेढ़ महीने से लॉकडाउन में। अच्छा हुआ ये दो बोतल मिल गई, <laughs> तो अदरवाइज़ ये इस तरह की वीडियो मैं दिखाई नहीं पाता। और मैं मैं भी अभी दिक्कत यह है कि मुझे परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती कुछ भी पीने के लिए स्पेशल अलग से, तो अब वो ऑलरेडी कॉकटेल के साथ में मिल जाती है। <laughs> तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। एंड जिन्होंने चैनल को Subscribe नहीं किया है कर लेना। एंड होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। हंसी मजाक तो चलता ही रहेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो Ice cream Cocktail बनाने के लिए सबसे पहले हमें Ice cream ही चाहिए ऑब्वियसली, और एक ब्लेंडर जार। तो थोड़ी ज़्यादा सी Ice cream डालनी है इसमें, दो तीन स्कूप। और अब इसमें डालते हैं ये ice cubes. तो चार पांच आइस क्यूब आप डाल दो इसमें, और Oreo बिस्किट। और अगर जैसे ओरियो नहीं लेना चाहते आप तो क्या ले सकते हो, जैसे जो चॉकलेट सिरप आता है उसका फ़ायदा ये रहता है, चॉकलेट सिरप अगर आप डाल रहे होते हो ना तो वो आपको गार्निश करने में बड़ा सही लगता है। ग्लास मतलब जैसे ग्लास गार्निश बहुत अच्छा हो जाता है उससे। बट इसका क्या है, वो चॉकलेट सिरप हमारे पास वाली शॉप पे था नहीं, तो हमने यही ले लिया। और ये हम डालते हैं दो चार पाँच, पाँच कुकीज़ मैंने डाली इसमें। और अभी डालते हैं इसमें ये Vodka.
तो इनको बोतल खोलनी आती नहीं है, अभी सिखाना पड़ेगा मुझे <laughs> धीरे धीरे। अगर ऐसी वीडियो बनानी है तो आगे फिर बोतल खोलना सीखना पड़ेगा। तो फाइनली बोतल खुल चुकी है। <laughs> आ जाओ सब जिसको आना है।
और ये ना हम अप्रॉक्सीमेट सिक्सटी एम एल डालेंगे, वो थोड़ा आइडिया से ही डालनी पड़ेगी, ऐसे तो मेरे को आइडिया लग नहीं रहा है थोड़ा।
हो गई अप्रॉक्सीमेट। हाँ,
गिलास
और अब इसको कर लेते हैं ब्लेंड।
माइक नहीं था।
हाँ, ये हमारी ड्रिंक हो गई है तैयार। इसको कर लेते हैं सर्व। और चाहो तो आप थोड़ी सी आइसक्रीम भी इसके ऊपर से ऐसे रख सकते हो। और इसको गार्निश करते हैं ये अपने Oreo cookie के साथ।
सो गाइस ड्रिंक तो अच्छी बनी थी एकदम, मतलब टेस्ट अच्छा था और थोड़ी सी हार्ड थी, हल्की सी।
आप ही ने डलवाया था, और डालो और डालो।
मुझे लग मुझे लग रहा था कि कम है वो, और थोड़ी सी हार्ड हो गई थी। दूसरी चीज़ इसमें एक चीज़ जो हमने वो यूज़ नहीं की, आइस क्रस्ट चाहिए थी, क्रश्ड आइस चाहिए थी, जो हमने स्याबत मतलब वो डाले थे पूरे आइस क्यूब, तो वो घुली नहीं थी पूरी, वो बार बार पीने में दिक्कत कर रही थी।
हाँ, एक्चुअल में ये ड्रिंक्स के लिए ना स्ट्रॉ चाहिए होती है, जो ऐसे टाइप के आपके कॉकटेल्स होते हैं, मॉकटेल्स होते हैं, तो इनके लिए चाहिए होती है आपको स्ट्रॉ।
हम्म।
स्ट्रॉ है नहीं घर पे, तो ये
तो टेस्ट थोड़ा सा इसका White Russian जैसा था। White Russian मैंने लास्ट टाइम ट्राई की थी जब मैं अगोंडा बीच गया था, तो तब वहाँ पे मैंने ट्राई की थी, तो उसके जैसा कुछ टेस्ट लगा मुझे इसका। और आगे आने वाले टाइम में जैसे जैसे मैं कहीं जाऊँगा ना, प्लस जहाँ पे मैं, मेरे लिए थोड़ा सा प्लस पॉइंट हो गया है चैनल से कि अभी मैं ड्रिंक दिखाने के बहाने एक आध पैक ले लिया करूँगा चुपके से, वहीं पे उसका टेस्ट भी तो बताना पड़ेगा ना बन, बनाने के बाद में ड्रिंक। तो मैं जहाँ जाया करूँगा वहाँ पे दिखाया करूँगा कि कहाँ पे कैसी ड्रिंक मिल सकती है और कौन सी ड्रिंक कैसे बनती है, ये भी मैं ट्राई करूँगा कि दिखा पाऊँ आगे आपको। <laughs> तो होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, और इनसे पूछो कुछ।
इसको ना आप दो तीन जैसे और तरीके से भी बना सकते हो। जैसे एक तो वही आप ले सकते हो आइसक्रीम जो लेनी है आपने वो वनीला फ्लेवर वाली लेनी है। हमारे पास आज वनीला वाली नहीं थी, हमारे पास केसर वाली थी, तो उसमें ना थोड़ा इंडियन टेस्ट ज़्यादा आता है, तो आप लो आराम से वनीला वाली। और जो आपकी Vodka है वो भी वनीला फ्लेवर में लो, तो ये दोनों चीज़ें आपको बहुत सही रहेंगी साथ में कॉम्बिनेशन। और इसको ना आप ऑरेंज जूस के साथ भी बना सकते हो, तो मतलब बहुत सारी चीज़ें आप कंबाइन कर सकते हो। जैसे आज तो कुछ था नहीं, यही सारी चीज़ें घर पे थी तो मैंने इसके साथ ही बना दी। बाकी अगर कभी कुछ नेक्स्ट रहेगा तो मैं तो भी दिखा दूँगी आपको। तो।
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, have a nice day, bye.